दोस्तों, यदि आपने bihar iti के लिए एंट्रेंस एग्जाम दिया था तो आपके लिए काफ़ी बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि bihar iti का यहाँ पे रैंक कार्ड जारी कर दिया गया है। आपको बता दें, काफ़ी सारे छात्रों का अक्सर कमेंट आते हैं कि ये जो रैंक कार्ड bihar iti का जो जारी किया जाता है, इसका क्या उद्देश्य होता है, साथ ही इस रैंक कार्ड से हमें कैसे पता चलेगा कि मेरा जो रैंक है। यहाँ पे दो तरह का दिखाया जाता है। एक है मेरे कैटेगरी में S C, S T, O B C, general के जो छात्र होंगे उनका कैटेगरी का नाम देखने को मिलेगा, उसमें आपका एक रैंक दिखाता है। एक रैंक आपका यू आर करके आपको दिखाता है, उसमें आपको इतना रैंक है। दो अलग-अलग रैंक दिखाते हैं, छात्रों के मन में कन्फ्यूजन होते हैं कि ये दोनों रैंक का क्या मतलब है, कैसे हम पता करें कि मेरा इतना रैंक है तो कौन से ट्रेड मिलेगा, इसकी कैसे हम पता करें, जिसकी पूरी जानकारी आपको सरल और आसान भाषा में आपको हम समझाएंगे। और साथ ही आपको ये भी हम बताएंगे कि कैसे ये चेक करेंगे कि आप जिस भी आईटीआई के लिए अप्लाई किए थे, अगर मान लीजिए आप सीतामढ़ी के लिए अप्लाई किए थे तो सीतामढ़ी में किस ट्रेड के लिए कितने सीटें निर्धारित की गई है, क्योंकि सरकारी आईटीआई से आप करने जा रहे हैं, यहाँ पे सीटें काफ़ी लिमिट होती है। यहाँ पे आपका रैंक कार्ड सभी छात्र छात्राओं का जारी होता है और यहाँ पे admission जो है सभी छात्र छात्राओं का नहीं होता है। आपको समझना होगा, इस चीज़ों को हम बहुत ही बारीकी से आपको समझाएंगे, इसलिए इस video को आप अंत तक जरूर देखिएगा। Video अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, साथ ही चैनल को जरूर Subscribe करिएगा ताकि जो भी हर एक अपडेट होगा आपको मिल सकेगा। मेन फंडा आपका होता है चॉइस फिलिंग का। चॉइस फिलिंग पे हम आपको डिटेल में video आपको देंगे जो बहुत जल्द आने वाला है। अगर चॉइस फिलिंग में अगर आप मिस्टेक करेंगे तो जो ट्रेड आपको मिलने वाला रहेगा वो ट्रेड आपको नहीं मिलेगा। आप जो है आईटीआई में देखिए काफ़ी सारे ट्रेड होते हैं, हम आपको बता दें यहाँ पे कुछ इम्पोर्टेंट ट्रेड होते हैं। ट्रेड कोई ख़राब नहीं होता है, समझिए आपका जो रिक्वायर्ड होता है, जिस प्रकार की आप तैयारी करते हैं उसके अनुसार आपको ट्रेड चुनना चाहिए। जैसे अच्छे ट्रेड के कुछ नाम हम आपको बता दें, जैसे इलेक्ट्रीशियन आप चुन सकते हैं, फिटर चुन सकते हैं, डीजल मैकेनिक चुन सकते हैं, ट्रैक्टर चुन सकते हैं, अब वायरमैन चुन सकते हैं, वेल्डर चुन सकते हैं। ऐसे बहुत सारे ट्रेड है जिसकी पूरी जानकारी हम आपको अभी दिखाएंगे कि कैसे चेक करेंगे कि किस ट्रेड के लिए कितने सीटें हैं। Video अगर आपको हेल्पफुल लगे तो एक प्यारा सा कमेंट जरूर करिएगा और आपसे रिक्वेस्ट है इस चैनल को जरूर Subscribe करिए ताकि हर एक अपडेट आपके साथ साझा किया जाता है और डिटेल में आपको समझाने की कोशिश किया जाता है। अब चलते हैं अपने स्क्रीन पर और सारी जानकारी को आपको डिटेल में समझाते हैं। bihar iti rank card को कैसे आप समझेंगे कि आपका जो admission है किस कॉलेज में और किस ट्रेड में होने वाला है। सबसे पहले आप अपने मोबाइल या लैपटॉप में जो भी ब्राउज़र है उसे ओपन करें और जो स्टेप आपको बता रहे हैं शुरू से सेम प्रोसेस को आपको अपनाना है। सबसे पहले जो ब्राउज़र होगा मोबाइल या लैपटॉप में उसको ओपन करने के बाद गूगल में आपको सर्च कर लेना है Online Update STM।
सिर्फ इतना लिखकर आपको सर्च करेंगे तो फर्स्ट में ही एक Website मिलेगा online update S T M dot in का। सिंपली इसको क्लिक करके लॉगिन कर लेना है। इस Website पे आने के बाद आपके सामने थ्री लाइन मिलेगा, मोबाइल से करेंगे तो आप इस पर क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा रिजल्ट का, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन मिलेगा bihar iti rank card, यहाँ से Download करें, आप इस पर क्लिक करें। अगर आपने Download कर लिया है, नहीं किया है, समझिए जिस प्रकार आपको बता रहे हैं आपको समझने की पूरी कोशिश करिए, हंड्रेड परसेंट आपको समझ में आएगी सारी प्रोसेस। आपको बता दें रैंक कार्ड क्या है, इससे क्या आपको फ़ायदे मिलेंगे और काउंसलिंग जब होगा क्या क्या दस्तावेज लगेंगे, जिसकी पूरी जानकारी आप आकर जरूर पढ़ लीजिए ताकि सारा डाउट आपका क्लियर हो पाए। आपको बता दें डायरेक्ट रैंक कार्ड Download करने के लिए लिंक प्रोवाइड कर दी गई है, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप आपको अपना रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ का डेट, मंथ और ईयर डालकर यहाँ पे शो रैंक पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद इस प्रकार देखेंगे आपका जो एंट्रेंस एग्जाम हुआ था 2022 में, उनका रैंक कार्ड आपको देखने को मिलेगा 2022 का है। इसमें कुछ बेसिक जानकारी है, ये जानकारी आपके लिए उतना जानना ज़रूरी नहीं है, लेकिन जो जानकारी हम अभी आपको साझा करने जा रहे हैं वो जानकारी जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। सबसे पहला नंबर काम, इस रैंक कार्ड को पहले प्रिंट करके और इसको संभाल कर रख लेना है, क्योंकि जब काउंसलिंग आपका होगा यही रैंक कार्ड का जो मुख्तर रोल होगा इसी के मदद से आपका काउंसलिंग किया जाएगा। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। छात्र मिस्टेक करते हैं, इसको Download प्रिंट करके नहीं रखते हैं। जब काउंसलिंग होता है तो उस समय इसका जो लिंक है पोर्टल से हटा दिया जाता है। उस समय आपको काफ़ी सारे समस्याएँ होंगे। जब काउंसलिंग नहीं होगा तो फिर आपका किसी भी कॉलेज में admission नहीं होगा। तो सबसे पहला काम इसको Download करके आप सेव कर लीजिए या नहीं तो प्रिंट करके अपने पास रखिए। अब समझने की जो बात है समझिए, जैसे यहाँ पे देखेंगे सबसे पहले आईटीआई डिस्ट्रिक्ट नेम देखने को मिलेगा। आप जिस ज़िले से आईटीआई admission के लिए अप्लाई किया था वो ज़िला का नाम देखने को मिलेगा। बगल में देखेंगे ब्रैकेट में इसका कोड देखने को मिलेगा आपके सामने। अगर आप दूसरे ज़िले से होंगे, सीतामढ़ी से होंगे तो सीतामढ़ी का अलग कोड होगा, ब्रैकेट में देखने को मिलेगा। आपके अपने ज़िला का अलग कोड होगा। जैसे ये ईस्ट चंपारण का है तो इनका उन्नीस कोड है। अब यहाँ पे नीचे में देखेंगे, समझने वाली बात यह है कि डिस्ट्रिक्ट वाइज रैंक आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे भी आप देखेंगे दो कैटेगरी है। एक आपका जो कैटेगरी में देखेंगे EWS, यानी अगर मान लीजिए आप जनरल से होंगे, ओबीसी से होंगे, ओबीसी में भी बीसी है, ईबीसी है, एससी है, एसटी है, सबका अपना अपना कैटेगरी है, उनका यहाँ पे रैंक देखने को मिलता है। अब यूआर का मतलब क्या है समझिए। अब यहाँ पे उन्नीस लिखा है, इसका क्या मतलब है? तो उन्नीस आपका जो डिस्ट्रिक्ट का कोड हो गया कॉलेज का, ये कॉलेज का कोड है। कहने का मतलब है कि जिस कॉलेज में, जैसे ईस्ट चंपारण का उन्नीस कोड है, तो इस कॉलेज में आपका जो ओवरऑल रैंक है सभी छात्र मिलाकर आपका जो रैंक है तेईस सौ सत्रह रैंक मिला है। जितने सारे कॉलेज इस ज़िले में अप्लाई किए थे सब में आपका जो रैंक मिला है तेईस सौ सत्रह रैंक मिला है। उसके अलावा यहाँ पे आप देखेंगे, आप आ रहे हैं ई बी सी से, तो ई बी सी में सिर्फ जितने छात्र ई बी सी का अप्लाई किए थे उस ई बी सी में आपका जो रैंक मिला है यहाँ पे आपको सात सौ सैंतालीस रैंक आपको मिला है, यहाँ पे देखने को आपको मिल रहा होगा। अब यू आर का मतलब है कि जैसे ओ बी सी में E B C, B C, S C, S T, general जितने भी छात्र अप्लाई किए थे उस सब में रैंक आपका तेईस सौ सत्रह है, लेकिन आप प्रॉपर कैटेगरी में आपका जो रैंक मिला है सात सौ आपको सैंतालीस रैंक मिला है। तो क्या आपको इतने रैंक पर कोई ट्रेड मिल सकता है? तो बिल्कुल मिल सकता है। अब लेकिन आप उम्मीद रखेंगे कि हमको भाई चाहिए इलेक्ट्रीशियन चाहिए, फिटर चाहिए, डीजल मैकेनिक चाहिए, तो ये ट्रेड हमें मिलेगा या नहीं मिलेगा? तो देखिए ये काफ़ी हाईएस्ट रैंक है। अब इसमें आपको इलेक्ट्रीशियन, फिटर, डीजल मैकेनिक ये जो ट्रेड होते हैं काफ़ी डिमांडिंग ट्रेड होते हैं। इस ट्रेड को आपको लेने के लिए बहुत अच्छा रैंक लाना होगा। जैसे आपके कैटेगरी में अगर एक से लेकर बीस पच्चीस रैंक आपको आता है तो उस केस में आप इलेक्ट्रीशियन, फिटर ये जो दो ट्रेड है इसका उम्मीद आप रख सकते हैं। लेकिन इतना ट्रेड पे आपको कोई ट्रेड मिल जाएगा लेकिन इलेक्ट्रीशियन फिटर नहीं मिलेगा। अब इसकी पुष्टि आप कैसे करें, कैसे हम इस चीज़ को आपको बोले हैं, तो ये कैसे आप चेक करेंगे कि आप बोल तो दिए हैं लेकिन ये बताइए कि अगर मान लीजिए मेरा बीसी रैंक है तो कैसे मेरा इलेक्ट्रीशियन मिलेगा, जिसकी आप जानकारी हमें दीजिए। तो देखिए ये भी आप समझिए पूरे डिटेल में हम आपको इस video को लाने का मेरा मकसद है कि सारी जानकारी आपके साथ हम प्रॉपर समझा पाएँ। आप डायरेक्ट आएंगे हमारे Website पे और यहाँ पे देखेंगे एक हमने लिंक प्रोवाइड किया टोटल सीट का। इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो एक पीडीएफ bihar iti द्वारा ही जारी किया गया था जो करीब तैंतालीस पेज का पीडीएफ है। आप यहाँ पे सिंपली पंद्रह नंबर से आप आ जाएंगे पंद्रह नंबर वाले पेज पे, जैसे अभी हम आठ नौ पे हैं, आप नीचे स्क्रॉल करते आइए। यहाँ पे जब आप आएंगे तो यहाँ पे देखेंगे ये आईटीआई वाइज जो कैटेगरीज रखी गई है, किस कैटेगरी में कितने सीटें हैं, जो कि बाईस से तेईस और चौबीस के लिए। जैसे दो साल का ट्रेड बहुत सारे कैंडिडेट लेंगे, जैसे इलेक्ट्रीशियन लीजिएगा तो वो दो साल का है, फिटर दो साल का, डीजल मैकेनिक एक साल का है, बहुत सारे ट्रेड एक ही साल का होता है। अब यहाँ पे देखिए देखना कैसे है, जैसे अगर मान लीजिए आप जिस भी ज़िले से आ रहे हैं, जैसे बहुत सारे स्टूडेंट अलग-अलग ज़िले से है, जैसे यहाँ पे हमने आपको बताया एक रैंक कार्ड हमारे पास है, ये ईस्ट चंपारण का है, तो यहाँ पे इनका हम आपको बताते हैं। जब आप नीचे आएंगे सब जिला का यहाँ पर आपको नाम देखने को मिलेगा, भागलपुर है, रोहतास है, नवादा है, बक्सर है, मुजफ्फरपुर है, सीतामढ़ी है, नीचे आएंगे सारण हो गया, गोपालगंज हो गया और यहाँ पे ईस्ट चंपारण के आ गया। अब इनका जिला ईस्ट चंपारण हो गया। ईस्ट चंपारण में भी बहुत सारे आईटीआई कॉलेज का यहाँ पे आपको नाम देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपको अलग-अलग कराए जाते हैं। अब यहाँ पे कैसे चेक करना है कि आपका जो एडमिशन है किस ट्रेड से होने जा रहा है, आपको हम बता दें, पहले भी हमने इसकी पुष्टि किए हैं कि आपको देख लेना है कि आपके कैटेगरी में कितना रैंक है। अगर आपका 10 से लेकर 20-25 तक रैंक आता है तो डीजल मैकेनिक नहीं, हमने आपको बताया इलेक्ट्रीशियन और फिटर मिलने की संभावना है। वो कैसे, अगर मान लीजिए कोई छात्र अगर जनरल से आते हैं या कोई छात्र एससी से है, या हमने अभी आपको बताया जो ये कैंडिडेट ईबीसी से थे, तो ईबीसी के लिए पहले आप देखिए, जैसे यहाँ पे ईबीसी के लिए जो टोटल सीटें रखा गया, जैसे इलेक्ट्रीशियन के लिए ही देख लीजिए मोतिहारी में, यहाँ ईस्ट चंपारण में जो सीटें निर्धारित की गई है इलेक्ट्रीशियन के लिए, यहाँ पे आपको ट्रेड का नाम देखने को मिला है इलेक्ट्रीशियन। इलेक्ट्रीशियन में आप देखेंगे जो सीटें हैं, जैसे एस ईबीसी में जो कैंडिडेट होंगे तो 14 ही सीट निर्धारित की गई है। और किसी का रैंक अगर मान लीजिए 25 आ गया तो उनका कैसे होगा, तो बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे सीटें जो है ईबीसी के लिए आपका निर्धारित है कि 14 ही छात्र का यहाँ पे इलेक्ट्रीशियन मिलेगा, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अब इसमें किसी का 20 होगा तो मिलने की संभावना कैसे होगा समझिए। जैसे बहुत सारे कैंडिडेट ईबीसी वाले होंगे जो इलेक्ट्रीशियन कॉलेज जब चॉइस होगा उस समय चुनेंगे, लेकिन वो क्या करेंगे, किस कारण से एडमिशन नहीं करा पाएंगे या कोई और रीज़न हो सकता है, वो आईटीआई नहीं करना चाहते या वो ट्रेड उनको नहीं चाहिए, तो वो क्या करेंगे, उस ट्रेड को छुन छोड़ देंगे, तो फिर आपके कैटेगरी में यहाँ पे सीटें बच जाएगी। तो उसमें जो उसके बाद वाले जो कैंडिडेट होंगे जिनका 20 रैंकिंग होगा, 15 होगा, 16 होगा, 18 होगा, तो उनका यहाँ पे सिलेक्शन कर लिया जाएगा, क्योंकि आप नहीं करेंगे तो फिर जो दूसरे कैंडिडेट है उनको सिलेक्शन मिलेगा। अब यहाँ पे भी समस्या क्या होगा, मेन रोल होता है आपका चॉइस फिलिंग का। चॉइस फिलिंग यहाँ पे आईटीआई द्वारा बहुत जल्द 1 वीक के अंदर में उसका डेट निर्धारित होगा। अब वहाँ पे आपको क्या-क्या चुनना होगा, जैसे यही चुनना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी है। अब जैसे इन कैंडिडेट का हमने आपको बताया कि इनका रैंक ही आप देखिए 747 रैंक है। अब ये किसी भी हालत में चाहेंगे कि हम इलेक्ट्रीशियन चुन ले, फिटर चुन ले और हमें हो जाए, तो संभव नहीं है, क्योंकि हमने आपको क्लियर बताया कि संभव इसलिए नहीं है कि ईडब्ल्यूएस में जो है, ईबीसी में जो इनका आप देख लीजिए पूरे ज़िले में जितने भी कॉलेजें चलाए जा रहे होंगे वहाँ पे 99 सीट ही है, जो कि आपको बता दें टोटल जो ईबीसी में सीट है, लेकिन इनका ईबीसी में 700 कुछ रैंक है, तो यहाँ पे इनका संभावना है ही नहीं। आपका वही थोड़ा बहुत 10-20 ऊपर नीचे है, जितना सीट है आपके कैटेगरी में उससे 10 या 20 ऊपर नीचे है तो उस केस में आप चुनेंगे तो संभावना हो सकता है, लेकिन ज़्यादा अगर आपका रैंक है तो किसी भी हालत में चॉइस फिलिंग में इस प्रकार का ट्रेड अगर चुनेंगे तो पता चलेगा इसमें तो नहीं हुआ, उसके अलावा भी और ट्रेड में आपका नहीं होगा। तो चॉइस फिलिंग कैसे करना आपके रैंक के अकॉर्डिंग हम आपको डिटेल में वीडियो लाएंगे जब इसका लिंक एक्टिवेट होगा, तो इसलिए आप हमारे चैनल को जरूर Subscribe करिए, हर एक अपडेट आपको हम साझा करेंगे। तो इस प्रकार आप देखिए, किसी को फीटर चाहिए तो फीटर में देख लीजिए, ईबीसी में जो टोटल सीटें इक्कीस है, किसी का रैंक अगर बीस है ईबीसी में तो फीटर अगर एक नंबर में चुनते हैं तो हंड्रेड परसेंट संभावना है कि उनको फीटर मिलेगा ही मिलेगा। तो इस प्रकार आपको चॉइस फिलिंग करना है और इस प्रकार देखना है कि आपका जो भी रैंक है जिस कैटेगरी में, तो उस कैटेगरी में देखिए कि कितने सीटें हैं। अगर उतने सीट है उससे दस बीस अगर आपका रैंक ज़्यादा भी है फिर भी आप संभावना रखिए कि हो सकता है चॉइस फिलिंग आप करेंगे, पंद्रह बीस ऐसे ट्रेड चुने जिसमें आपका किसी न किसी में हो जाए। चॉइस फिलिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है आईटीआई वाले कैंडिडेट के लिए, जिसके लिए हम आपको डिटेल में वीडियो ला देंगे। तो इस प्रकार आप चेक करिए आपको ट्रेड मिलेगा या नहीं मिलेगा। क्लियर समझ लीजिए, जिनका रैंक एक से लेकर पच्चीस तक है उनको इलेक्ट्रीशियन फिटर मिलने की हंड्रेड परसेंट संभावना होता है। संभावना हमने बताया है, गारंटी नहीं बताया है। उसके बाद जिनका भी अगर बीस पच्चीस से ऊपर होता है, पचास के बीच में होता है, उनको डीजल मैकेनिक, ऐसे जो ट्रेड है जो फेमस है, डीजल मैकेनिक हो गया, आपको मैकेनिक मोटर व्हीकल हो गया, तो ये सब ट्रेड आपको मिलने की संभावना है। उसके अलावा भी वेल्डर है, इतने सारे ट्रेड का नाम है, मैकेनिक ट्रैक्टर हो गया, उसके अलावा भी वेल्डर है, वायरमैन है, ये सब ट्रेड आपको मिलने की संभावना है। बहुत सारे ट्रेड एक साल का भी है, दो साल का भी है। आप ध्यान रखिए, हमेशा ध्यान रखिए आपको एनसीवीटी वाला जो भी ट्रेड है उन्हीं को चुनना है। ये सब सारी चीज़ों को हम चॉइस फिलिंग वाले वीडियो में हम आपको क्लियर से समझाने की कोशिश करेंगे।
तो दोस्तों ये एक कंप्लीट प्रोसेस था bihar iti का rank card का समझने का। मैंने आपको कंप्लीट जानकारी समझाने की कोशिश किया, फिर भी कोई डाउट है, कंफ्यूजन है, कमेंट करके आप जरूर पूछिएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके आप जरूर बताएंगे और साथ ही चैनल को जरूर Subscribe करेंगे ताकि जैसे ही आपका काउंसलिंग का डेट आएगा एक प्रॉपर वीडियो आपको हम प्रोवाइड कर पाएंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।